आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, इन्होंने amitabh, shahrukh, kajol, jaya bachchan जैसे एक्टर्स के साथ इंडस्ट्री में डेब्यू किया है। वरुण धवन इनके टू ए एम फ्रेंड है। लोग इन्हें लड्डू के नाम से जानते हैं क्योंकि Kabhi Khushi Kabhie Gham में इन्होंने hrithik के बचपन का किरदार निभाया था और उसमें ये थे भी गोलू मोलू और नाम भी था लड्डू। आप समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, एक्टर Kavish Majmudar की, जिन्हें हम चेहरे से तो जानते हैं लेकिन नाम कम ही लोग जानते होंगे। कब क्यों और कैसे में कविश की लाइफ की वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब कविश की दोस्ती हुई वरुण धवन के साथ, क्यों कविश Kabhi Khushi Kabhie Gham फिल्म के बाद ज्यादा कुछ फिल्मों में नजर नहीं आए और कैसे कविश अब बिता रहे हैं अपनी जिंदगी। कविश मुंबई में ही पले बड़े हैं। बचपन से ही उन्हें एक्टिंग का बेहद शौक था। जिस वक्त कविश अपने स्कूल की पढ़ाई कर रहे थे, पोदार स्कूल से उन्होंने पढ़ाई की है, तभी वहां पर करण जौहर की कास्टिंग कंपनी का एक कोऑर्डिनेटर आया जिसको हेल्दी चबी बच्चे की ज़रूरत थी अपनी इस फिल्म के रोल के लिए, और तब कविश बहुत हेल्दी और चबी और रोल के लिए परफेक्ट लगे। तो करण जौहर के उस कोऑर्डिनेटर ने कविश को चूज किया फिल्म Kabhi Khushi Kabhie Gham के लिए। हालांकि ये जो सिलेक्शन था ये इजी नहीं था, इसके लिए कई राउंड से गुजरना पड़ा। करण जौहर ने खुद स्क्रीन टेस्ट लिया और उसके बाद कविश को hrithik roshan के बचपन के किरदार के लिए सिलेक्ट किया गया। लड्डू उनका नाम था, जिसमें kareena के बचपन का किरदार पू जो है थ्रू आउट फिल्म में उन्हें बुली करती है। लेकिन जैसे ही ये लड्डू पढ़ने जाता है और पढ़कर लौटता है तो ये लड्डू दिल जीत लेता है hrithik roshan बनकर। कविश का रोल भले ही छोटा हो लेकिन जितना भी रोल था वो इम्पॉर्टेंट था। फिल्म के कई इम्पॉर्टेंट scenes जो है वो कविश पर पिक्चराइज किए गए हो, फिर चाहे वो सीन जहां पर shahrukh उन्हें समझाते हैं या फिर amitabh bachchan लाड प्यार करते हैं, ये सारे scenes काफ़ी इंपॉर्टेंट थे और लड्डू की इस फिल्म में अच्छी खासी इंपॉर्टेंस थी। हालांकि जिस वक्त इस फिल्म की शूटिंग हुई तब कविश स्कूल में ही थे। यही कारण है कि फिल्म की शूटिंग ख़त्म करते ही वो फिर से अपनी स्टडीज़ में बिजी हो गए और आगे चलकर उन्होंने अपने कॉलेज की पढ़ाई शुरू कर दी और थिएटर उन्होंने साइड बाय साइड जारी रखा। ये तब की ही बात है कि कविश का एक बार पृथ्वी थिएटर में एक शो था और वहां पर वरुण धवन ये शो देखने आए थे अपने एक दोस्त के साथ में, और जब कविश ने परफॉर्म किया तो वरुण धवन को उनका काम इतना पसंद आया कि कुछ ही दिनों बाद जब वरुण धवन अपने कॉलेज में थे तब उन्होंने कविश को देखा और उन्हें पता चला कि कविश तो उन्हीं के कॉलेज में पढ़ता है। दोनों ने पृथ्वी थिएटर वाली उस मेमोरी को शेयर किया, कुछ बातें एक्सचेंज हुई और यहाँ से इन दोनों की दोस्ती ऐसी शुरू हुई कि कॉलेज टाइम के दौरान लंबे लंबे ट्रिप्स होते थे, गोवा ट्रिप हो, ट्रेन ट्रिप्स हो, इन्होंने कई सारी हॉलीडेज एक साथ मनाई और यहीं से इनकी दोस्ती शुरू हो गई। जहां एक तरफ वरुण धवन ने फिल्म इंडस्ट्री में आने की शुरुआत कर दी, वहीं कविश ने भी अपने आप को प्रिपेयर करना शुरू कर दिया।
बतौर एक्टर वो थिएटर का रेगुलर हिस्सा थे और इसी दौरान करण जौहर की ही कंपनी में उन्हें काम मिला। उन्होंने kareena kapoor वाली फिल्म गोरी तेरे प्यार में में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम किया था। इसके अलावा वरुण धवन की जो फिल्म है मैं तेरा हीरो, इस फिल्म में भी कविश एक सपोर्टिंग किरदार निभाते नजर आए और रियल लाइफ की तरह इस फिल्म में भी कविश ने वरुण के दोस्त का ही किरदार निभाया था। कविश इंडस्ट्री में काम करना चाहते थे, लेकिन ये इंडस्ट्री कैरेक्टर एक्टर्स को इतनी तवज्जो ही कहाँ देती है और रेगुलर काम का भी कुछ पता नहीं रहता है इंडस्ट्री में। और कविश कुछ ऐसा काम चाहते थे कि उनकी इनकम जो है वो रेगुलर बेसिस पर रहे, ऐसा नहीं कि इस महीने काम है तो अगले महीने के पैसे कहाँ से लाए, उसके लिए फिर से सोचना पड़े। यही कारण है कि तब दुबई से कविश को बहुत अच्छा ऑफर मिला और कविश दुबई ही शिफ्ट हो गए। लेकिन वहाँ पर भी वो एक्टिंग वाला ही काम करते हैं, फिल्म इंडस्ट्री से वो दूर नहीं है। दुबई में Bollywood पार्क नाम की एक जगह है जहां पर जाने जिगर एक म्यूजिकल शो होता है और इसी शो में एक रेगुलर किरदार कविश को मिल गया है। कविश जो किरदार निभाते हैं वो एक ईवल का किरदार है, साथ ही वो मजाक भी करता है और ये एक रेगुलर जॉब है जो कविश ने इस वक्त दुबई में पकड़ी हुई है। वो वापस इंडिया तो आना चाहते हैं, लेकिन उनका कहना है कि अगर कोई ढंग का काम होगा, कोई बड़ा प्रोजेक्ट होगा तो ही वो वहाँ से हिलेंगे, नहीं तो full टाइम जॉब या रेगुलर इनकम जो उनकी इस जॉब से हो रही है वो इस वक्त ये छोड़ना नहीं चाहते हैं। बल जाहिर सी बात है, Bollywood इंडस्ट्री की इस वक्त हालत ख़राब है, बड़े-बड़े Stars की फिल्में नहीं चल रही है और यहाँ पर अभी 55 से ऊपर के भी जो एक्टर्स हैं वो हीरो के ही रोल्स कर रहे हैं। ऐसे में उनके जो जस्ट जूनियर और उनसे जो जस्ट जूनियर है उनको भी फिल्मों के लिए इतने हाथ पैर मारने पड़ रहे हैं, तो समझ सकते हैं कि फिल्मों में कैरेक्टर एक्टर्स की तो क्या ही हालत होगी। यही कारण है कि इस वक्त लड्डू यानी कि कविश कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और इसीलिए वो दुबई में ही है। हालांकि तब से लेकर अब तक लड्डू में चेंजेस काफ़ी आए हैं, वो अब लड्डू जैसे नहीं रहे हैं, उन्होंने अपने आप को फिट बना लिया है और अब उनको पहचानना बहुत मुश्किल है कि वही लड्डू था जिसके गाल खींच खींच कर shahrukh khan ने Kabhi Khushi Kabhie Gham में उसे बहुत चढ़ाया था। क्या लगता है आपको, फिल्म इंडस्ट्री में कई हमने एक्टर्स देखे हैं जो चाइल्ड एक्टर के तौर पर सुपरहिट थे, लेकिन बड़े हुए तब चले नहीं, जिसमें से एक जुगल हंसराज है। क्यों जो एक्टर्स चाइल्ड एक्टर का रोल करते हैं वो बड़े होकर इतना अच्छा या रेगुलर काम नहीं पा पाते हैं इंडस्ट्री में? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कॉमन हो जाते हैं या फिर क्योंकि उनकी इमेज एक चाइल्ड एक्टर की है तो उन्हें कोई बड़े एक्टर के रूप में एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, इसलिए। क्या लगता है आपको? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें और किस एक्टर की कहानी आप सुनना चाहते हैं ये भी हमें ज़रूर बताइए। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.